Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKS official में। दोस्तों, आज इस क्लास में कोशिका से आने वाले सभी प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे, जिससे आपके एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात हमारे क्लास की यह है कि आपको हम डायग्राम के साथ समझाने वाला हूं और मैं हर क्लास में डायग्राम के साथ ही सभी क्लास को डिस्कशन कराया है, जिससे आप हर छोटी से छोटी बातों को अच्छे से समझ सकें। जितना भी क्वेश्चन कराने वाला हूं सभी के सभी क्वेश्चन अभी के अभी याद हो जाएंगे। दोस्तों, हम पूरी वीडियो में जान लगा रहे हैं। क्लास अगर आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हमें भी मोटिवेशन मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहला क्वेश्चन है, जीवन की मूलभूत इकाई यानी यूनिट क्या है? ऑप्शन ए कोशिका, ऑप्शन बी अंग यानी parts, option C tissue, option D नाभिक। तो कोशिका जो होती है वो जीवन की मूलभूत इकाई है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोशिका। कोशिका जो है इसकी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? Option A Pleurotus, option B xylem, option C mycoplasma, option D इनमें से कोई नहीं। तो सबसे जो छोटी कोशिका होती है वो हम लोग उसको कहते हैं माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका होती है। माइकोप्लाज्मा में DNA, RNA, Ribosome, Protein और लिपोप्रोटीन मेम्ब्रेन पाया जाता है। ये सब माइकोप्लाज्मा में पाया जाता है। माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका होती है। यहाँ पे आप लोग डायग्राम देख सकते हैं, ये माइकोप्लाज्मा की डायग्राम दिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? Option A mycology, option B phycology, option C cytology, option D इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग जानते हैं कोशिका को हम लोग इंग्लिश में Cell कहते हैं और इसका बायोलॉजिकल नाम हो जाएगा साइटो। कोशिका के बायोलॉजिकल नाम साइटो कहते हैं और इसी के अध्ययन को हम लोग साइटोलॉजी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी साइटो। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है, जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? ऑप्शन ए लैमार्क और ट्रेविरेनस, ऑप्शन बी अरस्तु, option C Carolus Linnaeus, option D Robert Hooke. जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग फ्रांसीसी वैज्ञानिक लैमार्क तथा जर्मन वैज्ञानिक ट्रेविरेनस ने 1801 में किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लैमार्क और ट्रेविरेनस ने जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किया था। इसमें गलती से भी अरस्तु नहीं आप लोग टिक कीजिएगा, नहीं तो ये गलती हो जाएगा। नेक्स्ट है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? Option A Robert Hooke, option B Leeuwenhoek, option C Schleiden M Schwann, option D Altman. यहाँ पे न होगा, छूट गया है। तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? स्लाइडन और स्वान ने कहा था कि पूरा शरीर कोशिका से मिलकर बना है। तो इन्होंने यह कोशिका का सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडन एवं स्वान ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन स्लाइडन और स्वान नामक वैज्ञानिक ने दिया था। नेक्स्ट है, कोशिका झिल्ली किस प्रकार की झिल्ली है? ऑप्शन ए अर्धपारगम्य, ऑप्शन बी पूर्ण परागमय, ऑप्शन सी अपरागमय, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये है कोशिका झिल्ली, ये कोशिका का पूरा पार्ट दिया गया है और कोशिका के जो बाहरी जो पार्ट होते हैं, ये बाहरी जो पार्ट हैं, इसी को हम लोग कोशिका झिल्ली कहते हैं। यहाँ पे देखिए आप लोग को यहाँ पे दिया गया है कोशिका झिल्ली। कोशिका झिल्ली क्या होता है? यह जो कोशिका है इसके बाहरी भाग को हम लोग कोशिका झिल्ली कहते हैं। यह जो होता है अर्धपरागमय झिल्ली होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोशिका झिल्ली अर्धपरागमय प्रकार की झिल्ली है। नेक्स्ट है, पादपों में कोशिका भित्ति यानी Cell wall किसकी बनी होती है? मनुष्यों में यानी जंतुओं में Cell membrane यानी प्लाज्मा झिल्ली पाई जाती है और पादपों में Cell membrane और Cell wall यानी कोशिका भित्ति दोनों पाए जाते हैं। पेड़ पौधों में कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो option A chitin, option B cellulose, option C protein, option D वसा। यानी जो पेड़ पौधे के जो छाल होते हैं, बाहरी भाग होते हैं पेड़ पौधे के कोशिका के जो बाहरी पार्ट होते हैं, यानी Cell membrane के ऊपर जो पार्ट पाया जाता है उसे हम लोग Cell wall कहते हैं। तो ये जो Cell wall है वो किसकी बनी होती है? काइटिन की, Selulose की, Protein की, वसा की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी Selulose की। ये जो आप लोग Cell wall देख सकते हैं, ये जो Cell wall है, बाहरी Cell wall है, ये ये Selulose की बनी होती है, जिसे हम लोग Cell wall कहते हैं यानी कोशिका भित्ति कहते हैं। यह सिर्फ पादपों में यानी पेड़ पौधों में ही पाई जाती है। नेक्स्ट है, किस कोशिकांग को कोशिका का मास्टर यानी ब्रेन ऑफ Cell कहा जाता है? Option A mitochondria, option B protoplasm, option C नाभिक, ऑप्शन डी Ribosome.
तो कोशिका का मास्टर यानी ब्रेन ऑफ Cell किसे कहा जाता है? तो ब्रेन ऑफ Cell केंद्रक यानी Nucleus जो होता है, ये जो आप लोग पर्पल कलर का देख रहे हैं यही है Nucleus. इसी को हम लोग मास्टर ऑफ ब्रेन कहते हैं यानी ब्रेन ऑफ Cell कहते हैं। और ये केंद्रक का खोज Robert brown ने किया था। यह कोशिका का बड़ा अंग है और ये पूरे कोशिका के अंगों को कंट्रोल यही करता है। जितने भी ये कोशिका के अंग है, Mitrochondria हो गया या फिर Golgibody हो गया या Centrosome हो गया या तारककाय हो गया, ये सभी कोशिकांग को कंट्रोल यानी नियंत्रण कौन करता है? तो ये केंद्रक करता है। इसे हम ब्रेन ऑफ Cell कहते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे कि ब्रेन ऑफ Cell किसे कहा जाता है। Brain of cell option C यानी नाभिक को कहते हैं। कोशिका की सबसे बाहरी दीवार को क्या कहा जाता है? यह जो कोशिका है इसके जो ये बाहरी जो दीवार है, इस दीवार को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए प्लाज्मा झिल्ली, option B cytoplasm, option C नाभिक झिल्ली, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। कोशिका के बाहरी दीवार को हम लोग क्या कहते हैं? पहले जान लेते हैं कोशिका का बायोलॉजिकल नेम अभी मैंने आपको बताया साइटो कहलाता है। इसलिए कोशिका के जो बाहरी झिल्ली है उसको हम लोग प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं यानी Cell membrane कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्लाज्मा झिल्ली। इसी को इंग्लिश में हम लोग Cell membrane या प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। ये जो Cell membrane यही है, आप लोग देख सकते हैं, इसको जूम करके दिखाया गया है, यही Cell membrane है। नेक्स्ट है, पादपों में सबसे बड़ा कोशिकांग होता है। तो जो पादप होते हैं इसमें सबसे बड़ा कोशिकांग क्या होता है? ऑप्शन ए केंद्रक, ऑप्शन बी लवक यानी प्लास्टिड, ऑप्शन सी गुणसूत्र यानी Cromosome, ऑप्शन डी यानी Golgibody. पादपों में होते हैं वो सबसे बड़ा कोशिकांग लवक यानी प्लास्टिड होता है। Mitrochondria की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? Option A Robert Hooke, option B Altman, option C Leeuwenhoek, option D अरस्तु। तो Mitrochondria की खोज किसने किया था? तो ये जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे Mitrochondria का जो चित्र है, ये Cell के अंदर Mitrochondria पाया जाता है। इसका खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? तो इसका खोज Altman नामक वैज्ञानिक ने किया था। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं हर एक क्वेश्चन के साथ मैंने डायग्राम को जोड़ के दिखाया है ताकि आप लोग को समझने में काफ़ी आसानी हो। नेक्स्ट है क्रेब्स चक्र यानी क्रेब्स साइकिल कहाँ चलता है? ऑप्शन ए नाभिक में, ऑप्शन बी Mitrochondria में, ऑप्शन सी Ribosome में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जब हम श्वास लेते हैं जो हीमोग्लोबिन है उस ऑक्सीजन को लेकर कोशिका में चला जाता है और Mitrochondria को दे देता है।
यह ऑक्सीजन माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर एक, ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है इस माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर एक साइकिल चलाता है और यह चेन रिएक्शन करता है, जिसकी खोज क्रेब्स नामक विद्वान ने किया था। अतः इस चेन रिएक्शन को क्रेब्स चक्र यानी क्रेब्स साइकिल कहते हैं। आप लोग समझ गए होंगे क्रेब्स चक्र क्या है। और इसी के कोशिका के अंदर क्रेब्स चक्र माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसी के अंदर क्रेब्स चक्र चलता है। यह जो क्रेब्स चक्र है इसके फलस्वरूप क्या हमें मिलता है, एटीपी का निर्माण होता है। यह 38 एटीपी मिलकर एक ग्लूकोज का निर्माण होता है और जिससे हमें क्या मिलती है, ऊर्जा मिलती है। तो आप लोग समझ गए होंगे। और माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग ऊर्जा का घर यानी Power of house भी कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रेब्स चक्र कहाँ चलता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्रेब्स चक्र माइटोकॉन्ड्रिया में चलता है। नेक्स्ट है Golgibody की खोज किसने की थी? Option A Robert Brown, option B Camillo Golgi, option C Robert Hooke, option D अरस्तु। तो Golgibody क्या है आप लोग जान लीजिए। इसकी खोज कैमिलो गोल्जी ने किया था। यह ऊर्जा का परिवहन करता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह ऊर्जा का ये परिवहन करता है। तो जो Golgibody है, ये Golgibody का आप लोग डायग्राम देख सकते हैं। ये Golgibody Cell में पाया जाता है। इस Cell में ये Golgibody क्या कार्य करता है, जो ऊर्जा निर्माण होता है उस ऊर्जा को माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो ऊर्जा निर्माण होता है उस ऊर्जा को लेकर हमारे शरीर के विभिन्न अंगों में यह पहुंचाता है। तो इसका खोज किसने किया, ये कैमिलो गोल्जी नामक वैज्ञानिक ने किया था और इसका अपने नाम पे ही इसका नाम Golgibody रख दिया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Camillo Golgi. Golgi body की खोज कैमिलो गोल्जी विद्वान ने किया था। नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन है, कोशिका झिल्ली किसका बना होता है? ऑप्शन ए वसा का, ऑप्शन बी कार्बोहाइड्रेट का, ऑप्शन सी Protein का, ऑप्शन डी Selulose का। तो जो कोशिका झिल्ली होता है, जो हम ये आउटर जो पार्ट है, ये कोशिका झिल्ली का जो आप लोग को दिख रहा है, यह किस चीज का बना होता है? Cell membrane जो होता है, जिसे हम लोग प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं, यह किस चीज का बना होता है? तो यह Protein का बना होता है। और जो पादप में Cell wall होता है वो Selulose का बना होता है। और लेकिन जो ह्यूमन में जो Cell होता है, कोशिका झिल्ली, यह जो होता है यह Protein का बना होता है। और Cell wall जब वो पूछेगा तो आप लोग बताएंगे Selulose का बना होता है। तो यहाँ पे पूछा है कोशिका झिल्ली किसका बना होता है, तो कोशिका झिल्ली Protein का बना होता है। I hope आप लोग समझ गए होंगे।
तो दोस्तों यह क्लास यहीं ख़त्म होता है। हालांकि कोशिका चैप्टर बहुत ही बड़ा है, एक वीडियो में सारी क्वेश्चन को हम लोग नहीं कर पाएंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। नेक्स्ट क्लास में बाकी के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।